नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं rcn news today. आइए जान लेते हैं अभी की बड़ी खबर breaking news के बारे में। पहली बड़ी खबर नई भर्ती को लेकर है। पोस्ट ऑफिस में जीडीएस के पदों पर नई भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। कुल पदों की संख्या 4200 से अधिक है। आपको बता दें, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा पद हैं। उत्तराखंड में बल्कि कम हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा पद हैं। यहाँ पर वेतन के संबंध में जानकारी दी गई कि बारह हज़ार से लेकर साढ़े चौदह हज़ार, दस हज़ार से लेकर बारह हज़ार रुपये पर मंथ आपको दिया जाएगा। आवेदन प्रक्रिया के संबंध में यहाँ पर बताया गया है। आपको बता दूं कि तेईस आठ दो हज़ार इक्कीस से आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट हो रही है, जो कि बाईस नौ दो हज़ार इक्कीस तक चलेगी। यहाँ पर देखिए जानकारी दी गई है। यहाँ पर राज्यवार पूरी जानकारी दी गई है। बताया गया है कि किस ज़िले में कितने पद खाली हैं। यहाँ पर देखिए आगरा का दिया गया है। इसी प्रकार से सभी ज़िलों के संबंध में जानकारी दी गई है। इस नोटिफिकेशन को अगर आप पूरा पढ़ेंगे तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। फिलहाल मैं पूरी डिटेल जानकारी आपको नहीं दे सकता क्योंकि समय बहुत ज़्यादा लगेगा। अगर आप आरक्षित वर्ग के अंतर्गत आते हैं तो आपको आयु में छूट दी जाएगी पाँच साल और तीन साल। आप नोटिफिकेशन का अध्ययन जरूर करिएगा। मैं साथ में आपको पूरी जानकारी दे रहा हूँ। एक महत्वपूर्ण जानकारी और देना चाहता हूँ, अगर आप हाई स्कूल पास हैं तो इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आयु 18 से 40 वर्ष मांगी गई है, तो आप चूक ना करें, योग्यता के अनुसार अप्लाई करें। बारह हज़ार रुपये से लेकर साढ़े चौदह हज़ार रुपये पर मंथ आपको दिया जाएगा, जो कि आपके लिए अच्छी नौकरी है। अगर आप हाई स्कूल पास हैं, अगर आप नौकरी की तलाश में हैं कोरोना की महामारी के दौरान, तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। पोस्ट ऑफिस में बम्पर पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है। कुल पदों की संख्या चार हज़ार दो सौ प्लस है। मैं आपको बता दूं, दो सौ अट्ठानवे पेज का यह नोटिफिकेशन है, इसमें हर जिले के बारे में विस्तृत जानकारी दी गई है कि ज़िले में कितना सीट खाली है। मैं आपको लास्ट में दिखा दे रहा हूं कि लास्ट में इसमें क्या बताया गया है। तो अगर आप लास्ट में देखेंगे तो आपको जानकारी मिल जाएगी। मैं एक एक पॉइंट में आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, विस्तृत जानकारी नहीं दे पा रहा हूँ, लेकिन मैं कुछ आपको शॉर्ट में बता सकता हूँ। देखिए, सभी जिलों के अलीगढ़, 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 आगरा, झांसी, इटावा, हर एक ज़िले के बारे में जानकारी दी गई। शॉर्ट में मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ, लेकिन नोटिफिकेशन का अध्ययन जरूर करिएगा। देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात है कि आवेदन प्रक्रिया कब से शुरू होगी, तो तेईस से शुरू होगी, यानी कि आज से शुरू है और बाईस सितंबर तक चलेगी। बाईस सितंबर तक चलेगी। योग्यता इसमें हाई स्कूल मांगी गई है, आयु अट्ठारह से चालीस वर्ष मांगा गया है। आरक्षित वर्ग को तीन से पाँच वर्ष की आयु में छूट दी जाएगी। तो आप ज़रूर आवेदन करें। आवेदन की अंतिम तिथि अभी दूर है, लेकिन आज ही आवेदन कर दें।
आप लापरवाही ना बरतें, लेकिन लास्ट में आप आवेदन नहीं कर पाते, सर्वर धीमा हो जाता है, तो आप जो है परेशानियों का सामना करते हैं। अगली खबर एसएससी की है। एसएससी के द्वारा एमटीएस भर्ती परीक्षा का एडमिट कार्ड कब तक जारी किया जाएगा, इसके संबंध में बहुत ही ऑथेंटिक जानकारी प्राप्त हुई है। आपको बता दें, एमटीएस भर्ती परीक्षा के एडमिट कार्ड के संबंध में बताया गया है कि 10 सितंबर से लेकर 18 सितंबर के बीच एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा, जो अभी की big breaking news है। आप लोग नोट कर लीजिए, 10 सितंबर से लेकर 18 सितंबर के बीच। अगली खबर इंडियन एयरफोर्स की है। Indian air force X Y group का रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा, इसके संबंध में बहुत ही ऑथेंटिक जानकारी प्राप्त हुई है। परीक्षार्थी परीक्षा परिणाम के इंतजार में बैठे हुए हैं। एक्स वाई ग्रुप का रिजल्ट कब तक आएगा, इसी के संबंध में जानकारी मांगते रहते हैं। तो जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई है कि सितंबर के दूसरे पखवाड़े तक परिणाम घोषित कर दिया जाएगा, तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। एक महत्वपूर्ण खबर ctet 2021 के नोटिफिकेशन को लेकर है। ctet 2021 का नोटिफिकेशन कब तक आएगा, इसके संबंध में भी प्रशिक्षु जानकारी मांग रहे हैं, क्योंकि समाचार पत्रों में लगातार ctet नोटिफिकेशन के संबंध में जानकारी आ रही है। कई मीडिया हाउस की वेबसाइट पर देखने को मिल रहा है कि 23 से 25 अगस्त के बीच नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। अब देखता हूं कि मीडिया हाउस के माध्यम से जो जानकारी दी जा रही है, जो वेबसाइट पर बताया जा रहा है, उसमें कितनी सत्यता है। लेकिन आप लोगों को मालूम होगा, अगर आप मेरा रेगुलर वीडियो देखते होंगे, मेरे द्वारा आपसे बताया गया है कि 20 अगस्त से लेकर 28 अगस्त के बीच नोटिफिकेशन जारी करने की तैयारी है। वैसे 25 अगस्त तक एक महत्वपूर्ण बैठक की जाएगी परीक्षा तिथि को लेकर। परीक्षा दिसंबर के अंतिम या जनवरी के प्रथम पखवाड़े में कराने की तैयारी चल रही है, जैसा कि मेरे द्वारा बहुत पहले आपको बताया गया था। तो 25 तारीख के बाद ही नोटिफिकेशन जारी होने की संभावना है। अधिकतम 7 सितंबर की बात कही गई है, 7 सितंबर के पहले आवेदन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, लेकिन 25 के बाद प्रबल संभावना है, आप मान कर चलिए निन्यानवे प्रतिशत कि नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। और नोटिफिकेशन में इस बात का जिक्र होगा कि परीक्षा आपकी किस तारीख को कंडक्ट कराई जाएगी। तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। अगली खबर पच्चीस हज़ार नई भर्ती को लेकर है। पच्चीस हज़ार नई भर्ती को लेकर सभी के जहन में एक सवाल है। देखिए, नई भर्ती का जिक्र नहीं किया गया है, बस इतना कहा गया है कि पच्चीस हज़ार से अधिक सरकारी पदों के लिए होने जा रही है भर्ती। मैं आपसे बताना चाहता हूँ, यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से मार्च 2022 तक पच्चीस हज़ार पदों पर भर्ती करने का लक्ष्य रखा गया है। सवाल है कि पुरानी भर्तियां होंगी या नई भर्तियां होंगी या नई पुरानी भर्तियों को मिलाकर पच्चीस हज़ार पद पूरा करने की बात की जा रही है, क्योंकि चुनाव भी है और चुनाव के पहले कितनी भर्तियां पूरी हो पाएंगी यह सबसे अहम है। वैसे उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा झूठ नंबर एक का बोला जाता है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से जो भी भर्तियां आती हैं उसका भी आंकड़ा दिया जाता है, प्लस विभाग का भी आंकड़ा उसमें ऐड कर दिया जाता है, तो भर्तियों को दुगना दिखाने का प्रयास किया जाता है। तो सच्चाई आज मैं आपको बताऊंगा।
जैसा कि आज के समाचार पत्रों को आप लोगों ने पढ़ा होगा, पीईटी के संबंध में जानकारी दी गई थी और यहाँ पर जो यूपी ट्रिपल एस सी के चेयरमैन हैं उनका बयान भी लिखा गया है। प्रवीण कुमार ने बताया कि पीईटी में शामिल होने वाले समूह गा की पच्चीस हज़ार से अधिक पदों पर होने वाली भर्ती में शामिल होने के लिए पात्र होंगे। महिलाओं व दिव्यांगों को उसी जिले में परीक्षा की सुविधा दी गई है। पुरुष अभ्यर्थियों को यथासंभव उसी मंडल के समीप जिलों में केंद्र आवंटित किए गए हैं। देखिए, यहाँ पर बताया गया है कि जो पीईटी में क्वालिफाई होंगे वही पच्चीस हज़ार नई भर्ती के लिए अप्लाई करेंगे। लेकिन मैं आपको सच्चाई बताना चाहता हूँ, सच्चाई क्या है। देखिए, पच्चीस हज़ार जो भर्तियाँ मार्च तक कंप्लीट करने की तैयारी है उसमें नई और पुरानी है। लेखपाल की भर्ती अठहत्तर सौ के करीब है और स्वास्थ्य विभाग की भर्ती नौ हज़ार के करीब है। नौ हज़ार प्लस अठहत्तर यानी कि आप मान लीजिए कि लगभग सत्रह हज़ार पदों पर पहले नई भर्तियां होंगी, उसके बाद जो बचेंगी वह पुरानी भर्तियां होंगी। पुरानी भर्तियां बहुत सी लंबित हैं जिसकी अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हो पाई है, जैसे agriculture technical assistant, lower PCS 2019, junior assistant 2019, BDO भर्ती 2018 इत्यादि भर्तियाँ। इसको मिला लीजिए कम से कम आठ से दस हज़ार पद लंबित हैं। तो जो बताया गया पच्चीस हज़ार से अधिक पदों पर भर्तियां की जाएंगी या पुरानी भर्तियां और नई भर्तियों को जोड़कर बताया गया है। मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, जानकारी कलेक्ट करने के बाद बोल रहा हूँ। समय आएगा तो आपको जानकारी मिल जाएगी, आप समय का इंतजार करिएगा। जो बता रहा हूँ वही होगा, इससे एक भी प्रतिशत इधर उधर नहीं होगा। और यहाँ पर देखिए, जो परीक्षा पीईटी की होने वाली है 24 अगस्त 2021 को दो पालियों में आठ सीटों में तैयार किए गए हैं प्रश्न पत्र, जिसके संबंध में सुबह ही मेरे द्वारा आपको जानकारी दी गई थी। मैं आपसे बताना चाहता हूँ, परीक्षा में पेपर मॉडरेट आएगा, आप इसको नोट कर लेना। सुबह का पेपर सबसे बेस्ट होगा, शाम का पेपर थोड़ा डिफिकल्ट होगा, ऐसी संभावना जताई जा रही है। नॉर्मलाइजेशन के बारे में कुछ लोग कह रहे हैं कि नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा। मैं आपसे बताना चाहता हूँ सब कुछ होगा, आप धैर्य रखिए, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी ने बहुत पहले एक नोटिस जारी किया था कि दो या दो से अधिक पालियों में होने वाली परीक्षा में नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अपनाई जाएगी, तो आप इससे बच नहीं सकते हैं। हाँ, अगर आपकी क्वेश्चन ज़्यादा सही होंगे, क्वेश्चन गलत होने की संभावनाएं कम होंगी, यानी कि आपने क्वेश्चन गलत कम किया है, सही ज़्यादा किया है, तो आपके नंबर बढ़ेंगे। डिफ़िकल्टी को भी देखा जाएगा और यह भी देखा जाएगा कि कितने परीक्षार्थियों ने उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है, मतलब कि कितने परीक्षार्थियों ने किस पाली में कितने क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है, उसी के आधार पर नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अपनाई जाएगी। और कट ऑफ के संबंध में इस चैनल के माध्यम से बहुत पहले ही जानकारी दी गई, तो कट ऑफ जरूर देखिएगा। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी अगर आपको चाहिए तो आप चैनल से जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेट करें, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।